Hello everyone, मैं हूँ किरिंचापुरी और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading तो अगर आप जानना चाहते हैं कि October मन्त में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है क्या आपके पार्टने की आपके लिए energies रहेंगी क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में October मन्त में क्या रहेगा कौनसी छोटी छोटी सी बाते हैं जिनका खयाल रखके आप October मन्त की energies को बदल सकते हैं October मन्त में अपनी love life को भेतर कर सकते हैं तो यह reading आपके लिए है और इस reading को आप किसी भी sign के हिसाब से देख सकते हैं फिर चाहें वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशी हो, आपका moon sign हो या फिर आपका sun sign हो तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की love tarot reading अपकी love life में क्या हो रहा है में पर से यहां पर तीन set of cards हैं फर्स set of cards में हम आपके energies देखेंगे, सिकेंद सेर अपके partner की energies देखेंगे और थर्ड set of cards में हम देखेंगे कि finally October month में क्या हो रहा है तो आप से शुरू करते हैं और आपके लिए यहां पर सबसे पहला card मुझे दिख रहा है running from love और यह card कहता है कि कुछ time से यह October starting में आप love से भाग रहे हैं अब देखिए situations, circumstances सब के लिए differ करेंगे कुछ seretaries के लिए हो सकता है कि आप अपनी feelings, अपनी emotions को नहीं accept कर रहे हैं कभी-कभी होता है कि हम मानते ही नहीं कि भई हमारे मन में हमारे partner के लिए प्यार है और कितनी बारी situations, circumstances, religion, society की वज़े से हम थोड़ा सा डर जाते हैं, थोड़ा सा घबरा जाते हैं और कहीं हम love को नहीं accept करते हैं या फिर प्यार से भागने लगते हैं और कितनी बारी हमारे past experiences अच्छे नहीं होते हैं और कहीं उनकी वज़े से भी हम प्यार को नहीं again मैं कहूंगे accept करते हैं, प्यार से भागते हैं तो यहाँ पर जो भी तीन सेनारियोज मेरे माइंड में आए मैंने कहा, सब सरिटेरियस के लिए different reasons रहेंगे, लेकिन running from love का card बहुत ही clearly कहता है, कि आप love से, partner से, या फिर you know, प्यार से भाग रहे हैं, और कहीं surface level के लिए the world reverse का card कहता है, या तो आप कुछ चीजों को, या relationship को end करके, नए सिरे से एक नहीं beginning करना चाहते हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर ending हो रही है, आप उसको नहीं accept कर पा रहे हैं, या फिर कुछ से टेरिस के लिए हो सकता है, कि आप एक closure चाहा रहे हैं, आपको वो closure नहीं मिल रहा है, और देखिए broader level के लिए कहीं ending, beginning, किसी भी level पे किसी भी तरीके से, अगेन या तो आप चाहा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या हो रही हैं, तो आप उसको accept नहीं कर पा रहे हैं, और इन ही सब चीज़ों को लेकर बहुत एक stress, बहुत एक tension आप महसूस कर सकते हैं, अब देखिए मैंने थोड़ा सा जोर देखिए stress और tension बोल दिया, लेकिन आप इस चीज़ को सुनके परिशान ना होना, क्योंकि देखिए beyond the point, जो भी चीज़े हमारी life में हो रही हैं, उनको लेकर हम खुद को क्या बोलते हैं, हम कैसे deal करते हैं, वही determine करता है, कि हमें कितना stress होगा, हमें कितनी tension होगी, और अगर यहां पर devil का card आया है Sagittarius, that only means, कि आप कहीं तरीके से चीज़ों को नहीं deal कर पा रहे हैं, और दिखिए मैं हमेशा अपने वीडियो में कहती हूँ, जिन्दकी बड़ी असान है, हम यह उसे complicate करते हैं, कुछ चीज़ें हैं, जो हमारे उसमें हैं, like you know capacity में हम कर सकते हैं, और कुछ चीज़ें हैं, जो हमारी capacity में नहीं हैं, जब हम उन चीज़ों में खामखा involved होते हैं, अपनी temptations की वज़े से, अपनी desires की वज़े से, तब हम अपनी life को complicate करते हैं, हम अपनी life को difficult बनाते हैं, और अगर हम इस चीज़ को समझ जाएं, यकीन मानिये, जिन्दगी बड़ी असान हो जाती है, तो थोड़ा सा pause करके अगर आप इन चीज़ों को analyze करें कि भी क्या आप कर सकते हैं, क्या आप नहीं कर सकते हैं, और जो कर सकते हैं, उसके लिए best दें, जो नहीं कर सकते हैं, उसको let go कर दें, universe पे छोड़ दें, तो आप देखेंगे कि ऑक्टूबर मन्थ आपका थोड़ा सासान हो रहा है, और अगर नहीं ऐसा करेंगे, तो यहाँ पे devil का कार्ट, तो फिर से मैं कहूंगे stress tension की बात करता है, और साथ ही साथ बहुत एक obsessive energies की भी बात करता है, हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि आपको आपके partner की आदत पढ़ गई है, और बहुत एक addiction आप मह मैं सी physical presence भी अपने partner की चाहा रहे हैं, और deeper level के लिए Snapchat का कार्ट कहता है कि आप social media के through connected है, और ये भी हो सकता है कुछ के लिए, कि Snapchat पे आपने ऐसा कुछ देखा, आपको ऐसा कुछ पता लगा जिसकी वज़े से आपको stress और tension हुआ, और देखिए कहीं end October के लिए, आप इन ह सब energy से बाहर निकलते वे दिख रहे हैं, यहाँ पर six of wands का कार्ट कहता है कि बहुत सबर्दस्थ confidence आपको खुद पे आता हुआ दिख रहा है, आप lead लेते वे दिख रहे हैं, फिर से मैं कहूंगी इन ही energies में से खुद को बाहर निकाल रहे हैं या फिर निकल रहे हैं और आ अब दिख रहे हैं, अब दिखे यह move on भी सब के लिए differ करेगा, कुछ के लिए हो सकता है, पार्टनर के साथ आगे बढ़ रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आपने मन ही मन decide कर लिया कि भई नहीं, आप इस relationship में नहीं रहेंगे, आप अकेले ही आगे बढ़ेंगे, अब आप बात कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, that is a different thing, deeper level के लिए disrespect का काड़ कहता है, you know, एक reason जिसकी वज़े से आप अपने आपको इन energies में से बहार निकाल पाए, is disrespect, अब दिखिए ये फिर से कहूंगी general reading है, तो disrespect किस level पे हुई, किस तरीके से हुई, ये भी सब के लिए differ करेग जनरल, you know, society में कोई भी चीज हो रही है, और आपको ऐसे लगा कि इनका mindset अगर ये है, तो फिर ये ठीक नहीं है, और आप इनके साथ आगे नहीं continue कर सकते हैं, या, you know, इसी चीज को लेकर थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, ये मैंने बहुत एक बड़ा sentence बोला, कि भी आप continue नहीं कर सकते हैं, obviously general reading है, कुछ Sagittarius या, काफी सारे Sagittarius हो सकता है committed relationship में, आपका relationship बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहा है, उस scenario में देखिए, आपको ऐसे लग सकता है, कि you need to talk about it, and you need to, you know, do something about it, क्योंकि आपको ये चीज अच्छी नहीं लग दिए, तो किसी level पे एक disrespect सी आप महसूस कर रहे हैं, मैंने आपको एक example दिया, मैं नहीं कह रही कि subsidiaries और उनके partner के लिए ऐसा रहेगा, but here is something like, you know, this is happening, और जिसकी वज़य से मेभी आप कहीं आगे बढ़ पा रहे हैं, या बढ़ रहे हैं, जो movement आप starting October में नहीं कर पा रहे थे, या फिर जो एक नई beginning आप नहीं कर पा रहे थे, वो end October में कहीं किसी भी level पर आप करते हुए दिख रहे हैं, फिर से ये नई beginning subsidiaries के लिए डिफर करेगी, अब आप फिर पार्टनर के energies देखते हैं, तो देखिए आपके partner के लिए आप इस सबसे पहला card है 2 of souls reverse, और ये card कहता है कि हो सकता है कि कु अब उनको बाहर निकालना है खुद को, और यहां पर texting का card कहता है, हो सकता है कि आप से texting के through connected है, यहां फिर अपनी feelings, अपना कोई you know, चीज उनके मन में आपके लिए है, इस relationship के लिए है, उसको express कर रहे हैं, देखिए texting, सिरफ texting नहीं होती है, cards के scenario में, literally कुछ लोगों के ओ जादा connected है, बट texting is like you know, अपनी feelings, अपनी emotions, जो भी feel कर रहे हैं, कुछ से रिटेरे के partner के लिए हो सकता है, बहुत love feel कर रहे हैं, तो वो express कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है, गुसा, कुछ के लिए हो सकता है frustration, तो कोई भी चीज हो सकती है, फिलाल देखिए, वो काफी stuck म महसूस कर रहे थे, in fact October starting में भी महसूस कर रहे हैं, लेकिन October starting में उनको ऐसा लग रहा है कि बस बहुत हो गया, अब उनको इन stuck energy से बहार निकलना है, और देखिए कहीं इसलिए या फिर otherwise भी two of cups reverse का कार्ण कहता है, कि एक distance वो अपनी तरफ से maintain कर रहे हैं, या फिर आपकी त आपने उनको किसी भी level पर use किया, अब देखिए मैं यह बिलकुल भी नहीं कह रही हूं, Sagittarius कि आपने उनको use किया, I am not saying that, but you know उनको ऐसी feeling हो रही है, कभी-कभी genuine reasons होते हैं, partner ऐसा feel कर होते हैं, कभी-कभी कुछ ऐसा होता नहीं है, लेकिन कोई भी ऐसी बात हुई जिस से क उनको ऐसी feeling होनी शुजाती है, कि भाई, मुझे use किया, तो यहाँ पर मैं सिरफ और सिरफ unbiased तरीके से आपके partner के energies आपसे share कर रहे हूं, आपको बता रहे हूं, तो use का card कहता है, कि उनको mid October में, October मत में ऐसा लग सकता है, कि आपने उनको use किया, या फिर वो इस relationship में use बहुत एक anxiety सी महसूस कर रहे है, enthusiasm, excitement लो रहता हुआ दिख रहा है, कहीं you know, या तो over daring, over courageous होके कुछ चीजें कर रहे हैं, या फिर करना चाहा रहे हैं, बहुत ही boldly, बहुत ही courageously नहीं कर पा रहे हैं, और अब देखते हैं कि October मन्त में क्या हो रहा है, तो देखिए October मन्त के यहाँ पर vibes का card कहता है, कि आप दोनों अगर अपनी feelings खुल के नहीं दूसरे जन को बता रहे हैं, तो भी deeper level पर आप दोनों को पता है कि दूसरे के मन में क्या चल रहा है, यानि कि vibes आप लोग gather कर रहे हैं, या करना चाहा रहे हैं, और यहाँ पर six of souls reverse का card कहता है कि stuck महसूस कर रहे हैं, आगे बढ़ना चाहा रहे हैं, एक movement forward चाहा रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, अब दिखें, movement forward सब Sagittarius और उनके partner के लिए differ करेंगी, कुछ के लिए जैसे कि मैंने आपके लिए बताया है, Sagittarius किसी चीज को end करके आगे बढ़ना चाहा रहे हैं, अब relationship को end क के साथ चाह रहे हैं, कहीं movement forward नहीं हो रही है, और stuck feel कर रहे हैं, और इसलिए आपर depression का card कहता है, कि low energies है, emotionally low feel कर रहे हैं, कहीं you know enthusiasm, excitement missing रहता हुआ दिख रहा है, 10 of pentacles का card कहता है कि या तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक family के साथ जाधा connect कर रहे होता है, ना कभी कभी हम great नहीं feel कर रहे होते हैं, तो हम family members के साथ जाधा खुद को connect करते हैं, उनसे जाधा interactions करते हैं, उनकी activities में जाधा involved होते हैं, या फिर अगर उन्हें पता होता है हम इस phase से गुजर रहे हैं, तो वो हमारे साथ जाधा involved होते हैं, तो एक scenario रहेगा कि family की involvement रह रह रही है किसी भी reason की वज़े से या आप involved हो रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है family की interference है, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी issues, मसले हैं कहीं उसका reason, family का thought process है, conservative thinking है, society है, इसकी वज़े से issues हो रहे हैं, जो भी देखिए आप दोनों के बीच में चल रहा हूँ, मुझे ये relationship कहीं October month में end नहीं होता वा दिख रहा है, या पर two of pentacles का card कहता है, कि उपर नीचे up and down, in and out हो रहा है, ना तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक completely इस relationship में आ रहे हैं, ना ही इस से completely आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस relationship से बाहर जा रहे हैं, तो in and out, up and down वाली आपके partner के उपर है, बहुत एक faith आपको आपके partner के उपर है, और कुछ चीजों के लिए, या तो आपने या आपके partner ने आँखों में पट्टी बांदी वी, यानि कि कुछ facts हैं, जिनको आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं देख पा रहे हैं, क्योंकि से reading से आ बहुत कुछ great नहीं है, हालांकि खराब नहीं है, बट great भी नहीं है, बट definitely इस reading से guidance लेके आप अपनी life को ज़रूर create कर सकते हैं, तो इसी चीज़ पे आप focus करें, और अगर ये reading आपके साथ resonate करी है, आपको आपकी सवालों का जवाब मिला है, तो इस channel को like, share और subscribe ज़रूर करें